हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम शुमाइल है, आप लोग देख रहे हैं वाई टेक न्यूज़। स्टार्ट करता हूँ आज की वीडियो में। फाइनली आज मैं करूंगा कंप्लीट डिटेल कैमरा रिव्यू हमारे एक्सपीरिया वन का, और ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा बड़ी होने वाली है, मैं स्टार्टिंग में बता दूं। और अगर आप इस फ़ोन को बाय करना चाह रहे हो कैमरा के रिगार्डिंग, तो भाई ये वीडियो पूरी लाजमी देखना। मैंने हर चीज़ डिटेल में कैप्चर की है और काफ़ी ज़्यादा मुझे अमेजिंग रिजल्ट मिले हैं। और मैं एंड में बात करूँगा अपने कंक्लूजन की। बात करूँ कैमरा स्पेसिफिकेशन की, तो पीछे की तरफ आपको तीन कैमरा मिलते हैं, ट्वेल्व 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 मेगापिक्सल के तीनों कैमरा हैं। मेन कैमरा जो है आपको ट्वेल्व मेगापिक्सल मिलता है, इसके अलावा अल्ट्रा वाइड कैमरा है, इसके अलावा टेलीफोटो लेंस है, और यहाँ पर आपको ऊपर की तरफ फ्लैश भी देखने को मिल जाती है, सिंगल फ्लैश है। इसके अलावा फ्रंट पे आपको एक आठ मेगापिक्सल की सेल्फी मिलती है। बात करूँ कैमरा एप्लीकेशन की, तो यहाँ पर कैमरा एप्लीकेशन आपको काफ़ी ज़्यादा सिंपल मिलती है। अगर आपको कैमरा स्विच करना है तो यहाँ पर आपको वन एक्स का ऑप्शन मिलता है, इसको टू एक्स पे स्विच करेंगे तो आपको टेलीफोटो लेंस पे चले जाएगा। एक और बार इसको आप क्लिक करेंगे तो ये वाइड एंगल कैमरा पे आ जाएगा। इसके बाद बात करूँ और ऑप्शन की, तो यहाँ पर मोड्स का ऑप्शन मिलता है। मोड्स आप क्लिक करते हो तो मोड्स कुछ मिल जाते हैं यहाँ पर आपको, जैसे कि सेल्फी कैमरा है, स्लो मोशन है, लेंस है, एयर इफेक्ट है, मैनुअल है, और इसके अलावा पैनोरमा वगैरह है। अब बात करूँ और इफेक्ट की तो और ऑप्शन की, तो यहाँ पर आपको ऊपर की तरफ और ऑप्शन मिल जाते हैं, जैसे कि यहाँ पर है ना, हम जैसे ही यहाँ पर मेन कैमरा आते हैं, मेन कैमरे पर ऑप्शन मिल जाते हैं, जैसे कि यहाँ पर ये ऑप्शन है, इस पर क्लिक करते हैं तो ये जो है ना वो बैकग्राउंड ब्लर प्रोवाइड करता है पोर्ट्रेट वगैरह लेने के लिए। तो यहाँ पर आप जितना चाहें जो है ना वो यहाँ पर आप सेट भी कर सकते हैं, आप कितना जो है अमाउंट में ब्लर चाह रहे हैं, ज़्यादा ब्लर चाह रहे हैं तो उसको ज़्यादा कर दें, वरना फिर कम रहने दें। इसके अलावा यहाँ पर आपको ये ऑप्शन मिल जाता है एक और, इस पर क्लिक करते हैं तो ये आप कलर वगैरह सेट कर सकते हैं। कलर अगर आपको ज़्यादा वार्म चाहिए तो वार्म चाहिए, ज़्यादा कूल चाहिए तो कूल भी कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर आप लाइटनिंग भी ज़्यादा कर सकते हैं, लाइट ज़्यादा चाह रहे हैं ज़्यादा लाइट कर सकते हैं, कम लाइट चाह रहे हैं कम लाइट कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको काफ़ी ज़्यादा ऐसे ऑप्शन मिल जाते हैं। इसके अलावा यहाँ पर ऊपर की तरफ सेटिंग्स का ऑप्शन मिलता है, सेटिंग्स में जाएंगे तो सेटिंग्स में आपको और ज़्यादा फर्दर ऑप्शन मिल जाएंगे, जैसे कि ऑब्जेक्ट ट्रैकिंग है, सॉफ्ट स्किन इफेक्ट है, मतलब जो आजकल जो कि ब्यूटी मोड कहा जाता है, यहाँ पर आपको सॉफ्ट स्किन इफेक्ट मिल जाता है। इसको क्लिक करते हैं तो आपका जो चेहरा है वो थोड़ा सा ब्यूटीफाई आता है। इसके अलावा यहाँ पर आपको टच कैप्चर का ऑप्शन मिल जाता है, ब्रश विद कैमरा की का ऑप्शन मिल जाता है, मतलब कैमरा की से आप क्लिक करके रखोगे तो ये एक साथ जो है ना बहुत सारी पिक्चर ले लेता है और उसमें से बेस्ट इफेक्ट बेस्ट पिक्चर आपको बता देता है। इसके अलावा वीडियोस में जाते हो तो वीडियोस में आपको काफ़ी ज़्यादा ऑप्शन मिल जाते हैं। वीडियो में आपको ऊपर की तरफ एच डी आर का ऑप्शन मिल जाता है। इसके अलावा आपको वही ऑप्शन मिलता है कि वीडियो में भी आप जो है ना यहाँ पर कलर सेट कर सकते हो, कलर वार्म रख सकते हो या कूल रख सकते हो। इसके अलावा लाइट को भी आप सेट कर सकते हो, लाइट ज़्यादा कर सकते हो, कम कर सकते हो। इसके अलावा यहाँ पर आपको जो है ना वो सेटिंग्स में जाके और ऑप्शन मिल जाते हैं, जैसे फुल एच डी का ऑप्शन है, full H D sixty frame का ऑप्शन मिल जाता है, फोर के का ऑप्शन भी यहाँ पर आपको मिल जाता है। इसके अलावा वीडियो स्टडी स्टडी वीडियो का ऑप्शन मिल जाता है। इसके अलावा यहाँ पर आपको जो है ना टच कैप्चर वगैरह वही सारे ऑप्शन यहाँ पर भी मिल जाते हैं। खैर अब चलते हैं हम स्टार्ट करते हैं आज के कैमरा रिव्यू को। सो, दोस्तों ये वीडियो बन रही है full H D thirty frame per second पे। यहाँ पर मैंने स्टडी मोड को ऑन किया हुआ है। आप देख सकते हैं कलर्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं डिटेलिंग काफ़ी ज़्यादा अच्छी है और यहाँ पर बिल्कुल एक्यूरेट कलर ये शो कर रहा है। और अगेंस्ट द सनलाइट आप देख सकते हैं कि अब मैं वीडियो अगेंस्ट द सनलाइट बना रहा हूँ। तो यहाँ पर जो कलर्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं और माइक्रोफोन भी इसी फ़ोन का यूज़ हो रहा है। तो आप माइक्रोफोन से भी मेरी वॉइस से भी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वॉइस यहाँ पर कैसी आ रही है। ओवरऑल जो वीडियो देख सकते हैं कि एक्सपोजर कितने अच्छे से ये जो है ना बैलेंस कर रहा है। यहाँ पर एक्सपोजर जो है बहुत ही ज़्यादा अच्छा काम कर रहा है। और भाई one of the best camera है जिस प्राइस में ये फ़ोन आ रहा है उस प्राइस में, क्योंकि आपको पता है कि ये फ़ोन दो हज़ार उन्नीस का एक फ्लैगशिप लेवल का फ़ोन है, तो यहाँ पर वैसी ही आपको कैमरा परफॉर्मेंस दिख रही है। हम थोड़ा सा इसको जो है ना फोकस चेक करते हैं इस फ़ोन का। तो यहाँ पर हम फोकस करते हैं, पर काफ़ी ज़्यादा क्विक फोकस है और यहाँ पर जो फोकसिंग है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे से कर रहा है ये। और यहाँ पर जो कलर्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हम ज़रा जूम करके देखते हैं, लेट्स सी. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो है कैसे अच्छे से जूम कर रहा है यहाँ पर। ओवरऑल यहाँ पर जो वीडियो है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी बन रही है। अब चलते हैं वीडियो के नेक्स्ट पार्ट की तरफ। सो दोस्तों ये वीडियो बन रही है फोर के रेजोल्यूशन पर। फोर के पे यहाँ पर जो वीडियो है थोड़ी सी जर्की बन रही है। आप देख सकते हैं कि वीडियो जो है ना आ, इतनी अच्छी नहीं बन रही जितनी जो हमारे फुल एच डी पे जो स्टडी मोड तक इतना अच्छा काम कर रहा था। लेकिन यहाँ पर जो कलर्स हैं अगेन वीडियो काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं और डिटेलिंग भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, कलर्स भी एक्यूरेट हैं और एक्सपोजर भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे से मेंशन कर रहा है। हाँ, बस फोर के पे जो आपका स्टडी मोड है वो काम नहीं कर रहा और फुल एच डी पे स्टडी मोड काफ़ी ज़्यादा अच्छा काम करता है। अब चलते हैं वीडियो के नेक्स्ट पार्ट की तरफ। सो दोस्तों ये वीडियो बन रही है इसके टेलीफोटो लेंस से 12 मेगापिक्सल की। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर भी जो वीडियो है वो काफ़ी ज़्यादा स्टडी बन रही है। मैंने स्टडी मोड को ऑन किया हुआ है और ओवरऑल जो वीडियो है वो काफ़ी ज़्यादा जो है ना कलर्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं। और अगर आप टेलीफोटो लेंस की बात करें तो भाई इस प्राइस में कोई टेलीफोटो लेंस मिलता ही नहीं है। तो यहाँ पर ओवरऑल जो एक्सपीरियंस है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है और एक्सपोजर को भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे से बैलेंस कर रहा है, आप चेक कर सकते हैं। तो अब चलते हैं वीडियो के नेक्स्ट पार्ट की तरफ। तो दोस्तों ये वीडियो बन रही है इसके अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा से full H D thirty frame per second पे। अब यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर जो वीडियो काफ़ी ज़्यादा स्टडी बन रही है, कलर्स यहाँ पर भी अच्छे हैं, एक्सपोजर यहाँ पर भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे से मेंटेन कर रहा है। ओवरऑल वीडियो यहाँ पर भी जो काफ़ी ज़्यादा अच्छी बन रही है। अब चलते हैं वीडियो के नेक्स्ट पार्ट की तरफ। सो दोस्तों ये वीडियो बन रही है फुल एच डी सिक्सटी फ्रेम पे। अब यहाँ पर आपको 60 फ्रेम पे भी है ना स्टडी मोड का ऑप्शन मिलता है। अब 60 फ्रेम पे भी जो वीडियो है वो अच्छी बन रही है। मतलब इस प्राइस में आपको एक तो 60 फ्रेम मिलता ही नहीं है बॉक्स पैक में, तो यहाँ पर जो है काफ़ी ज़्यादा अच्छी वीडियो बना रहा है ये। ओवरऑल जो फ्रेम्स हैं काफ़ी ज़्यादा अच्छे कर रहा है, डायनेमिक रेंज भी यहाँ पर अच्छी है, ओवरऑल कलर्स वगैरह काफ़ी ज़्यादा एक्यूरेट हैं और One of the best video अगर मैं कहूँ तो गलत नहीं होगा यहाँ पर। जो कैमरा एक्सपीरियंस है इस फ़ोन का काफ़ी ज़्यादा इंसेन है। अब चलते हैं वीडियो के नेक्स्ट पार्ट की तरफ। तो दोस्तों ये वीडियो बन रही है full H D thirty frame per second पर। अब यहाँ पर मैंने जो स्टडी मोड है उसको ऑन किया हुआ है। फ्रंट कैमरे में आपको स्टडी मोड मिलता है। अब देख सकते हैं जो कलर्स हैं काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं। आठ मेगा पिक्सल के हिसाब से जो फ्रंट कैमरा वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा काम कर रहा है। और ओवरऑल जो यहाँ पर कलर्स हैं वो अच्छे हैं, डिटेलिंग अच्छी है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं बैक पे जो घर वगैरह वो हमें सही से दिख रहे हैं। अगेन द सनलाइट भी जो पिक्चर है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी आ रही है, वीडियो काफ़ी ज़्यादा अच्छी बन रही है। और यहाँ पर जो कलर्स हैं वो ये बिल्कुल जो है ना नेचुरल कलर प्रोवाइड कर रहा है, जो कि अच्छी बात है। अब चलते हैं वीडियो के नेक्स्ट पार्ट की तरफ। सो दोस्तों ये वीडियो बन रही है लो लाइट में इसके मेन कैमरा से full H D thirty frame per second पे। यहाँ पर मैंने स्टडी मोड को ऑन किया हुआ है। आप देख सकते हैं कि जो कलर्स हैं वो अच्छे हैं, डिटेलिंग अच्छी है और ओवरऑल जो एक्सपोजर है काफ़ी ज़्यादा अच्छे से बैलेंस कर रहा है। और आप देख सकते हैं जो डिटेल है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। जैसी कोई लाइट आती है तो ये एकदम से फोकस कर लेता है और फोकसिंग इसकी काफ़ी ज़्यादा फास्ट है। और जैसी लाइट जाती है देख सकते हैं कि बैक टू नॉर्मल हो जाता है और जो फोकसिंग है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे से कर देता है। ओवरऑल जो डिटेल है वो मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आ रही है। अब ये मैंने और ज़्यादा एक्सट्रीम लो लाइट में ली गई थी। अब देख सकते हैं कि और ज़्यादा एक्सट्रीम लो लाइट में जो वीडियो है वो कैसी आती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो घोड़ा है हमें सही से नज़र आ रहा है। ओवरऑल इसकी जो कैमरा है ज़्यादा लाइट होती है तो जो वीडियो है वो थोड़ी डार्क ज़रूर आती है, लेकिन ओवरऑल जो डिटेल है वो काफ़ी ज़्यादा है इसके कैमरे में। मतलब इस प्राइस में इतनी डिटेल आपको किसी भी कैमरे से नहीं मिलेगी। आप देख सकते हैं मैं जूम कर रहा हूँ, जूम करने के बाद जो फ्लैट है वो भी हमें नज़र आ रहे हैं। इसके अलावा ओवरऑल यहाँ पर जो लाइट कंडीशन थी वो काफ़ी ज़्यादा डार्क थी, मगर थोड़ा सा लाइटिंग ज़्यादा है, मैं आता हूँ देख सकते हैं कि यहाँ पर थोड़ी लाइटिंग ज़्यादा है तो वीडियो जो है काफ़ी ज़्यादा अच्छी बन रही है। अब देख सकते हैं यहाँ पर मस्जिद के जो कलर्स हैं वो भी सही से शो कर रहे हैं। अब थोड़ा सा जूम करता हूँ इसको। अब देखिए जूम करने के बाद जो मस्जिद का गुम्बद है हमें सही से नज़र आ रहा है। ओवरऑल जो वीडियो है लो लाइट कंडीशन में काफ़ी ज़्यादा अच्छी बनती है और जो स्टडी मोड है वो लो लाइट कंडीशन में काफ़ी ज़्यादा अच्छा काम कर रहा है। एक्सट्रीम लो लाइट कंडीशन है यहाँ पर। अब देख सकते हैं कि यहाँ पर अभी गाड़ी आ रही है तो यहाँ पर जो कलर्स हैं वो थोड़े से बढ़ गए हैं। जैसे ही थोड़े से कलर बढ़ते हैं तो जो वीडियो है उसमें काफ़ी ज़्यादा डिटेल आ जाती है और जो कलर्स हैं वो काफ़ी अच्छे होते हैं। तो दोस्तों ये पहली पिक्चर है डे लाइट कंडीशन में ली गई पिक्चर है। इसके मेन कैमरे से आप देख सकते हैं कि कलर्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं, काफ़ी ज़्यादा एक्यूरेट पिक्चर आई है। आप देख सकते हैं सूरज निकलते हुए पिक्चर है, जो डायनामिक रेंज है काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, एक्सपोजर काफ़ी अच्छे से मेंटेन कर रहा है। और आप देख सकते हैं कि जो जो सूरज की लाइट है वो जब रोड पे पड़ी तो उसका जो इफेक्ट है वो अलग से शो कर रहा है, बहुत ही अमेजिंग। अब ये दूसरी पिक्चर है, अब दूसरी पिक्चर देख सकते हैं कि यहाँ पर भी जो कलर्स हैं काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं।
जो ट्रीज के कलर हैं वो देखें काफ़ी ज़्यादा एक्यूरेट हैं और जो घर है जिस पे जो है वो डायरेक्ट सूरज की लाइट पड़ रही है उसको अलग से जो है ना ये शो कर रहा है, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। अब इसी पिक्चर को मैंने इसका टेलीफोटो लेंस से लिया है पिक्चर को टू एक्स जूम से। आप देख सकते हैं कि टू एक्स जूम काफ़ी ज़्यादा अच्छा काम कर रहा है। जो इसका ट्वेल्व मेगा पिक्सल का टेलीफोटो लेंस है वो भी काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग है। यहाँ पर आप घर के कलर देख सकते हैं, ट्री के कलर देख सकते हैं, पीछे जो डायनामिक रेंज है वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। अब इसी पिक्चर को मैंने अल्ट्रा वाइडिंग कैमरा पे लिया है, इसी लोकेशन को आप देख सकते हैं कि अल्ट्रा वाइडिंग कैमरा पे भी जो कलर्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं, डिटेलिंग अच्छी है, ओवरऑल काफ़ी ज़्यादा वाइड है अल्ट्रा वाइड कैमरा। और अल्ट्रा वाइड कैमरा भी आपको ट्वेल्व मेगा पिक्सल का मिलता है, तो यहाँ पर जो क्वालिटी है अल्ट्रा वाइड कैमरा की वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। अब बात करूँगा दूसरी पिक्चर की, तो यहाँ पर इसके मेन कैमरा से ली गई पिक्चर है। कलर्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं अगेन, और जो लीव्स के कलर हैं वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं, डिटेलिंग भी अच्छी है, और जो बैकग्राउंड पे बाकी जो प्लांट है वो भी हमें सही से नज़र आ रहे हैं, वरना इस प्राइस में तो भाई इस हिसाब का कैमरा आपको कोई भी ब्रांड या तो अस्सी हज़ार में भी नहीं प्रोवाइड करता। खैर बात करूँ दूसरी पिक्चर की, तो यही पिक्चर जो है मैंने इसको टू एक्स जूम कर लिया। टू एक्स जूम पे शिफ्ट होते ही जो कलर्स हैं उनमें शिफ्टिंग ज़रूर हुई है, मतलब कलर हल्के फुल्के चेंज हो गए हैं, लेकिन डिटेलिंग अच्छी है। ओवरऑल जो लीव्स के कलर्स हैं उनको थोड़ा सा चेंज किया है, लेकिन डिटेल वगैरह काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। अब यहीं पर मैंने जो है ना इसको जो इसका अल्ट्रा वाइड कैमरा है उसको जो है यूज़ यूज़ किया। आप देख सकते हैं कि अल्ट्रा वाइड कैमरा भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा काम कर रहा है, डिटेलिंग अच्छी है। ओवरऑल बैक हैंड पे देख सकते हैं कि आसमान भी हमें सही से नज़र आ रहा है, बिल्डिंग भी सही से नज़र आ रही है और काफ़ी ज़्यादा अच्छा काम कर रहा है इसका अल्ट्रा वाइड कैमरा भी। अब बात करूँ कुछ क्लोज़अप पिक्चर की, तो यहाँ पर मैंने कुछ फ्लावर को क्लोज़अप किया तो भाई यहाँ तो बहुत ही दिल ही जीत लिया इस पिक्चर ने। तो आप देख सकते हैं कि बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग पिक्चर आई है, मतलब ऐसा लग रहा है कि किसी डी एस एल आर से पिक्चर ली है हमने या किसी बहुत ही बड़े फोटोग्राफर ने पिक्चर ली है। मुझे यकीन नहीं हो रहा था पिक्चर लेने का, भाई मैंने पिक्चर ली है। तो बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग कैमरा है इसका। अब एक और पिक्चर ली है, ये बैक लाइट एच डी पिक्चर ली है, मतलब पीछे की तरफ सूरज निकल रहा है। तो यहाँ पर भी देख सकते हैं कलर्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे से मेंटेन किए हैं इसने। और जो नीचे की तरफ आप ज़्यादातर इस प्राइस की पिक्चर से अगर ये फ़ोटो लेते हो आप इस प्राइस के कैमरा से, तो यहाँ पर जो पिक्चर है वो काफ़ी ज़्यादा डार्क आती है, लेकिन इसने काफ़ी ज़्यादा अच्छे से बैलेंस किया है। अब एक और पिक्चर देखते हैं तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि जो कलर्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं, डायनामिक रेंज काफ़ी ज़्यादा अच्छे से बैलेंस करता है। बैक हैंड पे देख सकते हैं आप जो आसमान है वो बिल्कुल साफ दिख रहा है, जो कलर्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं। ट्री के जो देख सकते हैं यहाँ पर लीव्स के तीन कलर हैं जो कि तीनों के तीनों ये अलग अलग शो कर रहा है। यहाँ पर लाइट ग्रीन है, वहाँ पर डार्क ग्रीन है, तो बहुत ही अमेजिंग। अब ये पिक्चर जो है ये बिल्कुल ही सुबह की है, जिस टाइम सूरज निकला हुआ भी नहीं था। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर भी इसने डिटेल काफ़ी ज़्यादा अच्छे से मैनेज की है। ओवरऑल जो पिक्चर है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, कलर्स भी अच्छे हैं और डिटेलिंग भी यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। लॉन्ग एक्सपोजर की पिक्चर है। अब यहाँ पर ही मैंने इसके टेलीफोटो लेंस को यूज़ किया। टेलीफोटो लेंस यूज़ करने के बाद भी यहाँ पर जो डिटेल है वो अच्छी है।
कलर्स भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं। ओवरऑल काफ़ी अच्छा काम कर रहा है इसका टेलीफोटो लेंस। आप देख सकते हैं कि जो घर हैं वो भी हमें सही से दिख रहे हैं, जो बिल्डिंग है वो भी सही से दिख रही है, जो लीव्स हैं वो भी सही से दिख रही हैं। अब यहाँ पर मैंने टेन एक्स जूम करके देखा तो टेन एक्स जूम करने के बाद देख सकते हैं जो ए आर वाई लिखा वो भी नज़र आ रहा है, पाकिस्तान का झंडा भी नज़र आ रहा है, बिल्कुल साफ़ नज़र आ रहा है। टू बी ऑनेस्ट मैंने काफ़ी ज़्यादा फ़ोन यहाँ पर टेस्ट आउट किए हैं, लेकिन इतनी ज़्यादा डिटेल मुझे किसी भी फ़ोन में लेके और बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग कैमरा है यार, इसका माइंड ब्लोइंग। अब बात करूँ सेल्फी कैमरा की तो सेल्फी कैमरा यहाँ पर आठ मेगा पिक्सल का है, जिसने कुछ इस ऐप के रिजल्ट प्रोवाइड करेगा। डे लाइट कंडीशन में अच्छा है सेल्फी कैमरा भी, पिक्चर्स अच्छी आती हैं, डिटेल काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, काफ़ी ज़्यादा नेचुरल कलर प्रोवाइड कर रहा है, ये अच्छी बात है। और ज़्यादा ब्यूटी नहीं करता आपको, ऐसा नहीं है कि भाई ब्यूटी मोड ऑफ है तो ब्यूटी कर रहा है, ऐसा नहीं है भाई, कलर्स यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं। अब बात करूँ अगर लो लाइट पिक्चर की तो यहाँ पर देख सकते हैं कि लो लाइट में भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी पिक्चर लेता है। यहाँ पर अगेन आप कलर देख सकते हैं कि कलर्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं, डिटेल काफ़ी ज़्यादा अच्छी है लो लाइट में भी। और ये जो है ये काफ़ी ज़्यादा लो लाइट में पिक्चर थी, सिर्फ फ्रिज की लाइट जल रही थी, आप देख सकते हैं इसने कितनी ज़्यादा अच्छी जो ना कलर्स को रिप्रेजेंट किया है। इसका एक और पिक्चर दिखाता हूँ, यहाँ पर आपको कलर का सही से अंदाज़ा होगा। आप देख सकते हैं कि हर जो चिप्स के पैकेट है उनका हर कलर जो है इसने बहुत ही ज़्यादा अच्छे से कैप्चर किया है और बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग पिक्चर लग रही है। जबकि आपको यहाँ पर बिल्कुल एक्यूरेट कलर मिलते हैं और लो लाइट सिनेरियो में मतलब यहाँ पर जो लाइटिंग अच्छी थी, लाइटिंग अच्छी हो तो काफ़ी ज़्यादा अच्छी पिक्चर लेता है। अब यहाँ पर एक और पिक्चर है, यहाँ पर भी लाइटिंग अच्छी थी, आप देख सकते हैं कि कलर्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं, जो लीव्स के कलर हैं वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं, जो रेड है उनको काफ़ी ज़्यादा अच्छे से जो है ना ये लेता है। ये पिंक कलर के जो है ना फ्लावर हैं, फ्लावर को देख सकते हैं ये काफ़ी ज़्यादा अच्छे से इसने फोकस किया है। अब यहीं पर मैंने इसका टेलीफोटो लेंस यूज़ करके देखा है, तो टेलीफोटो लेंस में भी यहाँ पर जो डिटेलिंग है वो अच्छी है। आप देख सकते हैं कि लीव्स के जो डिटेलिंग है वो कितनी ज़्यादा वाज़ेह हो रही है और ओवरऑल जो पिक्चर है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। ओवरऑल लाइटिंग अच्छी होती है लो लाइट कंडीशन में तो काफ़ी ज़्यादा अच्छी पिक्चर लेता है ये, one of the best picture लेता है। और इसी पे जो है मैंने अब अल्ट्रा वाइड कैमरा ओपन किया तो अल्ट्रा वाइड कैमरा ओपन करने के बाद देख सकते हैं कि यहाँ पर जो कलर्स हैं कुछ ऐसे हैं, डिटेल यहाँ पर भी अच्छी है क्योंकि तीनों ही बारह बारह मेगापिक्सल के कैमरे हैं तो ज़्यादा फ़र्क नहीं है, डिटेलिंग काफ़ी ज़्यादा अच्छी है और ओवरऑल जो पिक्चर है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी आती है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। अब बात करूँ अगर एक और लो लाइट पिक्चर की तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये मैंने जो है शोपीस की पिक्चर ली। आप यहाँ पर कलर्स देख सकते हैं कितने ज़्यादा अच्छे हैं, डिटेलिंग यहाँ पर अगेन काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। यहाँ पर जो मस्जिद बनी हुई है हमें यहाँ से नज़र आ रही है। ओवरऑल जो शो पीस की पिक्चर है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। बैकग्राउंड पे जो सोफे की कलर्स हैं वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे लिए, बिल्कुल नेचुरल कलर लेता है, सबसे अच्छी बात ये है। अब बात करूँ ह्यूमन सब्जेक्ट की तो ह्यूमन सब्जेक्ट यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी पिक्चर आई है, कलर्स भी काफ़ी ज़्यादा एक्यूरेट हैं, डिटेलिंग भी अच्छी है, फेस को काफ़ी ज़्यादा अच्छे से जो है ना कैप्चर करता है और ओवरऑल जो डिटेल है वो काफ़ी ज़्यादा बैलेंस है और जो ह्यूमन सब्जेक्ट है उनकी पिक्चर भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे से लेता है। अब इसी को मैंने पोर्ट्रेट मोड पे पिक्चर ली है, आप देख सकते हैं पोर्ट्रेट पे भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे से जो है ना ये पिक्चर लेता है। ओवरऑल जो एज डिटेक्शन है वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी करता है। One of the best portrait है। अगर आपको पोर्ट्रेट के लिए पिक्चर चाहिए तो कैमरा चाहिए तो भाई ये फ़ोन काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। ओवरऑल जो आप देख सकते हैं डिटेलिंग काफ़ी ज़्यादा अच्छी ली है इसने।
अब चलते हैं एक्सट्रीम लो लाइट पे। अब यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर बिल्कुल एक्सट्रीम लो लाइट थी और यहाँ पर कलर्स देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं, डिटेलिंग अच्छी है, जो जो पेड़ के जो लीव्स हैं उनके जो डिटेल है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे से शो हो रही है। इसके अलावा यहाँ पर ओवरऑल जो पिक्चर है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। अब बात करूँगा दूसरी पिक्चर की, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर भी जो है लो लाइट में पिक्चर ली गई है। कलर्स यहाँ पर भी अच्छे हैं, डिटेलिंग अच्छी है, जो घोड़े के कलर हैं वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं। पीछे बिल्डिंग में बिल्कुल सही से नज़र आ रही है और थोड़ा टाइम लगाता है इसका एआई ना डिटेक्ट करने में लो लाइट को, लेकिन जब डिटेक्ट कर लेते तो पिक्चर काफ़ी ज़्यादा अच्छी आती है। आप देख सकते हैं कि पिक्चर यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा कलरफुल आई है, जबकि यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा लो लाइट थी। अब एक और पिक्चर की बात करता हूँ, देख सकते हैं कि यहाँ पर सेम सिनेरियो तो काफ़ी ज़्यादा लो लाइट थी, लेकिन अगेन कलर्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं। जो गाड़ी है हमें सही से नज़र आ रही है, जो घर हैं वो भी सही से नज़र आ रहे हैं, मतलब फ्लैट्स भी सही से नज़र आ रहे हैं। इसके अलावा आसमान भी यहाँ पर थोड़ा बहुत जो है ना विजिबल है। तो ओवरऑल लो लाइट में अच्छा काम कर रहा है। अब बात करूँ एक और पिक्चर की, ये भी एक्सट्रीम लो लाइट में ली गई पिक्चर है। अब यहाँ पर देख सकते हैं पिक्चर काफ़ी ज़्यादा अच्छी ली गई है, मस्जिद हमें यहाँ से साफ नज़र आ रही है, घर भी यहाँ से नज़र आ रहे हैं, हत्ता कि ट्री जो है वो भी यहाँ से हमें बिल्कुल साफ नज़र आ रहे हैं। तो ओवरऑल जो पिक्चर है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी ली गई है। अब इसी को मैं जूम करता हूँ, यहाँ पर देख सकते हैं जूम करने के बाद टेन एक्स जूम किया मैंने। टेन एक्स जूम करने का डिटेल जो है हमें कुछ ऐसी मिलती हैं एक्सट्रीमली लो लाइट कंडीशन में। तो यहाँ पर पिक्चर जो है टेन एक्स जूम करने के बाद भी आपको जो है ना शो हो जाती है, मतलब ऐसा नहीं है कि भाई बिल्कुल ही ब्लर हो रही है। यहाँ पर आपको जो है ना मस्जिद है वो भी सही से आ रही है, गुम्बद भी सही से आ रहा है मस्जिद का, ओवरऑल जो ट्रीज़ वगैरह वो भी सही आ रही है। अब बात करता हूँ एक और लो लाइट की, दोबारा पिक्चर आ गई है। अभी स्टार्टिंग में पिक्चर दिखाई थी आपको, ये पिक्चर भी काफ़ी ज़्यादा जो है ना अच्छी आई थी ओवरऑल। आप देख सकते हैं जहाँ पर ये लाइट दिखता है ना वहाँ पर ये फोकस कर लेता है, और जहाँ से लाइट निकलती है वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा अच्छे से फोकस करता है। अब ये ये जो है ना ये नाइट सीन में आता है, मतलब इसका जो एआई है ना वो नाइट सीन पे काम करता है, काफ़ी ज़्यादा अच्छा काम करता है। अब यहाँ पर एक और पिक्चर की बात करूँ तो ये देख सकते हैं कि यहाँ पर जो पिक्चर है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी ली गई है और जो फोकस है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा किया है और कलर्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे से बैलेंस किए गए हैं। बैक बैक को जो है वो बिल्कुल डार्क कर दिया और जो फोकस किया है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे से किया है। सो दोस्तों सेल्फी कैमरा लो लाइट में भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा काम करता है। आठ मेगा पिक्सल के हिसाब से बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग काम करता है। यहाँ पर देख सकते हैं जो डिटेल है मेरे चेहरे पे काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, कलर्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं। और जैसे ही इसका पोर्ट्रेट मोड ऑन करते हैं तो यहाँ पर जो कलर्स हैं वो और ज़्यादा अच्छे हो जाते हैं। थोड़ा सा ब्यूटी जो है वो काफ़ी ज़्यादा आ जाती है और ब्यूटी का एक अलग से ऑप्शन है कि जितनी आपको ब्यूटी रखनी है। आप देख सकते हैं कि पोर्ट्रेट मोड ऑन करती हैं जो मेरा चेहरा है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा आ गया है। तो जो फ्रंट कैमरा है वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा काम कर रहा है लो लाइट में भी। सो दोस्तों ये था कंप्लीट कैमरा रिव्यू हमारे Sony Xperia 1 का। बात करूँ फाइनल कंक्लूजन की तो यार कहने को कुछ है नहीं। अब आपने सब कुछ देख लिया, आपके सामने सारी वीडियोस हैं, पिक्चर्स हैं, लो लाइट फ़ोटोग्राफी है, बहुत ही ज़्यादा अच्छा कैमरा काम करता है। ये one of the best camera है। लेकिन इसका कैमरा नो डाउट बहुत अच्छा है, लेकिन इसकी जो कैमरा ऐप है उससे मैं इतना सेटिस्फाइड नहीं हूँ।
उसके पीछे रीज़न है। ये जो कैमरा ऐप है नो डाउट अच्छी है, लेकिन यहाँ पर माइक्रो का कोई अलग से ऑप्शन नहीं दिया गया, लो लाइट का कोई अलग से ऑप्शन नहीं दिया गया, जबकि ये चीज़ें होनी चाहिए थी। मतलब ये जो है ये खुद ही जो है ना डिटेक्ट करता है कि माइक्रो है या लो लाइट है या नाइट मोड है, खुद ही इसका एआई डिटेक्ट करता है, जो कि नाइट सीन और लो लाइट को ही कभी कभी मिक्स कर देता है। अब नाइट सीन लो लाइट जैसे कि अगर काफ़ी ज़्यादा अंधेरा होगा, ठीक है, तो ये लो लाइट डिटेक्ट करेगा, लेकिन अंधे अंधेरे में ज़रा सी भी अगर रोशनी कहीं से आ रही होगी ना तो ये फ़ौरन से नाइट सीन पे आ जाएगा। और नाइट सीन जो है वो इतना अच्छा काम है, नाइट सीन जो है ना वो लो लाइट वाला काम नहीं करता, वो जस्ट जो है ना आपकी जो पिक्चर है उसको ब्राइट नहीं करता, तो आपको इसके लिए ना थोड़ा बहुत मोबाइल को हिलाना पड़ता है, फिर जाके दोबारा लो लाइट पे होता है। तो ये चीज़ मुझे ज़रूर यहाँ पर लगी कि ये चीज़ जो है ना एक्सपीरिया को लाजमी फिक्स करनी चाहिए थी। खैर इसके अलावा यहाँ पर कैमरा टू एपीआई के सपोर्ट भी है, गूगल कैमरा आप इंस्टॉल कर सकते हो, लेकिन अब तक मुझे इसकी जो सपोर्ट है वो नज़र नहीं आई है। मैंने काफ़ी कोशिश की गूगल कैमरा इंस्टॉल करने की, लेकिन मुझे जो इसकी फ़ाइल है वो नहीं मिली है, तो गूगल कैमरा में इंस्टॉल नहीं कर पाया। लेकिन ओवरऑल जो पिक्चर्स हैं वो बहुत ही ज़्यादा अच्छी आती हैं यार। डे लाइट में तो किल कर रहा है ये, लो लाइट में भी जो पिक्चर्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी हैं। जो डिटेल है, जो अमाउंट ऑफ डिटेल इनकी पिक्चर्स में है बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है। और ऊपर से यहाँ पर जो आपको एक सिनेमा प्रो मोड दिया गया है भाई, वो तो बहुत ही आला है। मतलब ये उन लोगों के लिए है जो वाकई जो है ना आ, बहुत ही ज़्यादा प्रो होते हैं और जो है ना कोई आ, उनको जो है ना कोई प्रोजेक्ट बनाना है या कोई मूवीज़ वगैरह बनानी है, तो वहाँ पर जो है ना ये फ़ोन काफ़ी ज़्यादा अच्छा काम करता है। एक्सपोजर काफ़ी ज़्यादा अच्छे से मेंटेन करता है। मैंने आज तक इस प्राइस में इतना अच्छा एक्सपोजर मेंटेन करते हुए किसी और फ़ोन को नहीं देखा। कितनी ज़्यादा क्विकली ये फोकस करता है, कमाल कर दिया है यार। मतलब one of the best camera है। और यहाँ पर जो पिक्चर्स हैं, जो वीडियोस की क्वालिटी है वो बहुत ही ज़्यादा पर लेवल की है। मतलब अगर मैं बात करूँ तो भाई एक लाख रुपए में भी कोई आपको बॉक्स पैक में ये कैमरा क्वालिटी नहीं दे रहा है, तो भाई स्पीचलेस, सीरियसली बहुत ही ज़्यादा औसम यार, माइंड ब्लोइंग और फंटास्टिक, <laughs> मतलब और क्या कहूँ यार। लेकिन भाई one of the best camera है, आप इस फ़ोन को ले सकते हैं। कैमरा के regarding front camera not best, मतलब आठ मेगापिक्सल का है, बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, लेकिन सोलह या थर्टी टू मेगा पिक्सल से आप इसको कंपेयर नहीं कर सकते। लेकिन जो आठ मेगा पिक्सल की क्वालिटी है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, फ्रंट कैमरा भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा काम करता है। खैर ये थी आज की वीडियो, कैसी लगी आपको मेरी वीडियो? वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much.